फिर हम स्टार्ट करते हैं, है ना। आने दीजिए बच्चों को, बच्चे जैसे ही आते हैं फिर स्टार्ट करते हैं। स्टेप डेविएशन हमने कर लिया था, तीनों मेथड हमने कर लिए थे। आज हम कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कराने वाले हैं इस पर और देखते हैं लेट्स सी कि कौन कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होते हैं जो कि हम कर सकते हैं, राइट। तो बच्चे अभी आ रहे हैं, CBSE वालों को भी आने देते हैं, उसके बाद स्टार्ट कर लेते हैं, ठीक है। और कैसा चल रहा है पढ़ाई, कैसे चल रही है दीपक? दीपक हेलो दीपक, पढ़ाई कर रहा है? हेलो, अच्छा चल, पढ़ाई वढ़ाई तो होती रहेगी। प्रैक्टिस कैसी चल रही है तेरी क्रिकेट की? तीन जाना है अभी? प्रैक्टिस अच्छी चल रही है? प्रैक्टिस चल रही है, बढ़िया, वेरी गुड। चलो अंडर सिक्सटीन में भाई अच्छा करना है हमें ना, पढ़ाई तो होती रहेगी, पढ़ाई तो कभी भी कर लेगा। अंडर सिक्सटीन मौका नहीं मिलेगा बार बार, है ना। तो अंडर सिक्सटीन में भी परफॉर्म कर, पढ़ाई तो होती रहती है, अच्छे से पढ़ाई करना है हमें, ठीक है। बाकी धोनी बनने के लिए कुछ तो त्याग करना ही पड़ेगा, है ना। चलो बच्चे ज्वाइन हो रहे हैं तो good afternoon, good afternoon, good afternoon. Mic बंद कर लो यार, मुझे सुन लो थोड़ी देर तक। सोहेल तो प्रेजेंट मत करियो। <laughs> चलो बढ़िया है, ठीक है। अभी देखते हैं, जैसे भी, जैसे आपको मैं इन्फॉर्म कर दूँगा जैसे ही क्लासेस खोलेंगे, है ना। अभी एक हफ्ते की ब्रेक है जरा, अभी को आपको बताया मैंने कि क्या क्या सिचुएशन है, तो जैसे ही होता है फिर हम स्टार्ट कर देंगे। दीपक खाना वाना नहीं खा रहा क्या आजकल तू? बड़ा पतला हो रहा है तू भाई, खाना वाना खा, डाइट रख अच्छी। खा रहा है भाई? सोहेल को देख कितना मोटा हो गया वो तीन दिन में, देख ट्यूशन नहीं आया जब से वो खा ही रहा घर पे। <coughs> ठीक है, देखते हैं, तीन चार मिनट और वेट करते हैं, उसके बाद स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन ही करेंगे आज, ठीक है ना। हमने स्टैट्स के कुछ मीन के कर लिए थे अभी, ठीक है, उसके बाद क्वेश्चंस करते हैं। कुछ क्वेश्चंस दूँगा मैं आज, आपका ही काम है सिर्फ क्वेश्चंस करने का, ठीक है। ठीक है दीपक, दिख रहा है ना?
दिख रहा है तो फिर अपनी स्क्रीन बंद कर दे। हाँ ठीक है। हम्म म्यूट भी कर दो अपने आप को सबके सब, तब स्टार्ट करते हैं। बाकी आ, क्या बोलते हैं, भारती, प्रियंका को बता दिया? प्रियंका को तीन बजे आना है। ठीक है, ओके, ठीक है, चलो स्टार्ट करते हैं ना। मैं प्रेजेंट करता हूँ आपको। सबको स्क्रीन दिखेगी तो यस नो में अब आंसर देना, ठीक है। अब आप यस नो में बोलना, नहीं तो बहुत कंफ्यूजन हो जाता है। तो सबको स्क्रीन दिख रही है? अब स्क्रीन दिख रही है? वाइट स्क्रीन, स्क्रीन सबको दिख रही है? ओके आशीष, यस। अरे आशीष यार, बड़े दुख की खबर आई, तेरे साथ बुरा हो गया बड़ा, पबजी बैन हो गया ना तेरे लिए, अब क्या करेगा तू? अच्छा नहीं खेलता था तू? अच्छा तो मम्मी खेलती होगी, दीदी खेलती होगी तेरे साथ, तेरे फोन से, है ना? सोहेल, अच्छा तो फ्री फायर भी बंद कराना पड़ेगा फिर तेरे साथ, है ना? <laughs> तू खेल, तू खेलता था, अब क्या होगा भाई तेरा? अब क्या हो गया? अब क्या होगा तेरा? और देव, और देवांश का क्या होगा बेचारा, देवांश का? हाँ भाई देवांश, तेरा क्या होगा भाई? अच्छा चलो ठीक है, चलो विंडोज दिख रही है सबको? वाइट स्क्रीन दिख रही है? हाँ, तुम खेलते ही रहना बस, पढ़ना मत तुम लोग। चलो ठीक है, स्टार्ट करते हैं ना। चलो मैं कुछ क्वेश्चंस देने वाला हूँ आज, है ना, और उसको हम लोग करेंगे स्टेप डेविएशन से। किससे करेंगे हम लोग उसको? स्टेप डेविएशन से, ठीक है। सबको आवाज़ सुनाई दे रही है? तो मैं क्वेश्चंस लिखता हूँ और उसको आज हम स्टेप डेविएशन से करेंगे। कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और वो हम लोगों को ज़रूर करने।
कुछ कुछ ऐसे क्वेश्चंस होते हैं जो कि एग्ज़ाम में बहुत पूछे भी जाते हैं और हम लोगों को वो आने भी चाहिए राइट तो वो वाले क्वेश्चंस भी हम कुछ देखेंगे इंपॉर्टेंट से। बाकी पहले मैं दो तीन क्वेश्चंस आपको दे रहा हूँ, वो आप करोगे पहले, उसके बाद ही हम आगे उन क्वेश्चंस पे जाएँगे, ठीक है? तो पहले मैं क्वेश्चंस दे देता हूँ आपको। अच्छा किसका रिवीजन कराना है? स्टेप डेविएशन का। ओके ओके ओके, ठीक है। तो स्टेप डेविएशन का रिवीजन करा देते हैं आपको, है ना? चलो ठीक है। लेट सपोज़ मैं कोई क्वेश्चन लिख रहा हूँ, ज़ीरो से टू टू से फोर, ठीक है, फोर से सिक्स, ये हम लोगों ने कितने बार कर लिया है, आप लोग भी बोलोगे सर वही वही क्वेश्चन करा रहे हो। वही क्वेश्चन कराने का मतलब ये है कि आप लोगों को पता चल जाए कि यार करना कैसे है हम लोगों को, है ना। क्वेश्चंस को आप मेमोराइज मत करो, बस उसको देखो कि हमें स्टेप बाय स्टेप कैसे चलना है, ठीक है। ये हमारा क्लास मार्क हो जाएगा, ये आपको गिवन होता है क्वेश्चन में, और आपको फ्रीक्वेंसी भी गिवन होगी क्वेश्चन में। एफ आई मैंने यहाँ पे लिख रहा हूँ अभी, one two one five six two three, right. तो ये देखिए मेरे पे एफ आई आ गया। अब मुझे नेक्स्ट स्टेप क्या करना पड़ेगा, नेक्स्ट स्टेप मुझे एक्स आई निकालना होता है, और वो एक्स आई कहाँ से निकलता है, क्लास मार्क से। तो मैं क्या करूँगा, इन दोनों को ऐड करूँगा और टू से डिवाइड कर दूँगा, है ना। तो ये हो जाएगा, देखो मेरा फर्स्ट वाला स्टेप मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ, उसके बाद मैं एज इट इज उतार दूँगा, तो ये हो जाएगा zero plus two upon two which is one. तो यहाँ पे आ जाएगा वन, फिर यहाँ पे आ जाएगा six upon two which is three, फिर आएगा मेरे पे फाइव, फिर आएगा सेवन, फिर नाइन, फिर इलेवन, फिर थर्टीन, राइट। इतना आप लोगों को आता ही है, ये तो एज्यूम्ड मीन तक भी चलता है, ठीक है। हमें क्या करना है, हमें बेसिकली यहाँ पे स्टेप डेविएशन करना है। स्टेप डेविएशन मेथड हम कर रहे हैं, और ये बहुत ही इजी मेथड है, बिल्कुल घबराने की जरूरत नहीं है, ठीक है। ठीक है, एक्स आई के बाद हमें करना क्या होता है बच्चों, आप लोगों को पता है, एक्स आई के बाद हमें क्या निकालना होता है कि एक एज्यूम्ड मीन लेना होता है ना। तो आरती बताएगी, आरती हम किसको एज्यूम्ड मीन लेंगे, चैट में बताओ आरती।
Sir
सेवन को ले लें, अच्छा हम यहाँ से सेवन को, ओके सेवन को भी ले सकते हैं हम, फाइव को भी, थ्री को भी, वन को भी, हम नाइन को भी ले सकते हैं, इलेवन को भी ले सकते हैं और थर्टीन को भी ले सकते हैं।
sir
हम सेवन इसलिए लेते हैं ताकि हमारी जो कैलकुलेशन है वो इजी हो जाए, क्योंकि बीच वाले को अगर आप लेते हो तो आपकी जो कैलकुलेशन होती है वो इजी हो जाती है। ये मैंने आपको बताया था इंट्रोडक्शन में, ठीक है। हम यहाँ पे सेवन को ले लेते हैं। अब हमारा जो नेक्स्ट पार्ट है वो है डी आई निकालना। तो डी आई हमें पता है, डी आई कैसा निकाला जाता है, डी आई निकाला जाता है D I equals to X I minus A, right. तो देखो मैं वन माइनस सेवन करूँगा तो मेरे पे माइनस सिक्स। अब देखो सेवन से ऊपर, ए से ऊपर जो भी वैल्यू सब में माइनस होती है, या पहले लिख लो, ठीक है। तो one minus seven minus six, three minus seven कितना हो जाएगा भाई, minus four minus two seven minus seven zero nine minus seven two eleven minus seven four thirteen minus seven six right इतना तो हमें पता ही था। ये हमारा क्या था? ये तो हमारा क्या था? एज्यूम्ड मीन वाला मेथड था। अब यहाँ पे जो स्टेप डेविएशन का फॉर्मूला है, आशीष आशीष बताएँगे मुझे स्टेप डेविएशन का फॉर्मूला। आशीष स्पीक अप कहाँ पे Ashish? Gaming gaming with Ashish. Gaming with Ashish से हम पूछेंगे ये स्टेप डेविएशन का फॉर्मूला क्या होता है। हाँ गेमिंग विद आशीष बताएगा। हाँ भाई गेमिंग बताओ। तेरा दिल तो नहीं टूटा हुआ ना भाई? पबजी बैन हो गया कहीं। तो गलत उलत बता दे हमें यहाँ पे। चल भाई बता। <coughs> जल्दी बता। वेट कर रहे हैं हम। देख अच्छा देख के बताएगा। चल देख के बता। हाँ आरती बताएगी। चल भाई तू देखते रहे अब। हाँ आरती बता। A plus hmm hmm. Sigma F I U I upon sigma F I bracket close into into very good देख लिया होगा तूने तो। चलो ठीक है। हाँ ठीक है, चलो एच आ गया, ठीक है। यहाँ पे हमें पता है कि ए क्या है, ठीक है। जिस जिसको जो जो हमें पता है, देखो मैं उसमें ना राउंड राउंड करता हूँ। देखो ए क्या है हमारा, देखो लाल पेन से मैं राउंड कर दिया, ए हमारा देखो ये सेवन है, देख रहे हो। एच हमें सबको पता है कि एच क्या होता है, एच होता है इन दोनों के बीच का डिस्टेंस। तो देखो इन दोनों के बीच का डिस्टेंस क्या है, देखो टू फोर फोर सिक्स, तो ये हमारा एच क्या हो जाएगा यहाँ पे, एच हो जाएगा मेरे पे टू, ठीक है। कोई प्रॉब्लम तो नहीं है यहाँ तक, तो एच मेरा हो गया टू, ठीक है। अब यहाँ पे देखो एफ आई यू आई, अब ये यू आई है, अब यू आई कैसे आया, अब यहाँ पे एक नया स्टेप जुड़ेगा, डी आई के बाद होता है यू आई। अब ये यू आई कैसे जुड़ता है, यू आई जो होता है वो होता है डी आई अपॉन एच, क्या होता है, डी आई अपॉन एच। अब यहाँ पे देखो माइनस सिक्स अपॉन एच क्या है, टू, तो देखो ये हो जाएगा minus six upon two which is minus three, फिर माइनस फोर अपॉन टू तो ये हो जाएगा मेरे पे minus two, minus two upon two ये हो जाएगा माइनस वन, ये जीरो, ये वन टू थ्री, ठीक है। इतना समझ में आया कि नहीं आया? चैट में बताओ यस और नो, यस और नो, यस और नो, फटाफट चैटिंग में यस और नो बताओ मुझे, जल्दी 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 जल्दी। ओके आरती, आरती का आ गया, भारती का आ गया, वेरी गुड। चलो ठीक है, यहाँ तक आपको सबको समझ में आ गया कि यू आई क्या होता है, डी आई अपॉन एच। अच्छा भारती का कल क्वेश्चन था कि सर ये डी आई की जगह ना हम ये भी लिख सकते हैं, अच्छा ये यू आई की जगह आप ये भी लिख सकते हो कि भाई X I minus A upon H भी लिख सकते हो। तो देखो X I A, X I minus A upon H क्या होता है, एक्स आई माइनस ए हमारा डी आई तो होता है, तो मुझे तो उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं थी, है ना, तो कोई प्रॉब्लम की बात तो थी नहीं यहाँ पे, तो मैं डायरेक्ट यहाँ पे डी आई लिख दिया, ठीक है। तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी मेरे ख्याल से इस, इस, इस बात में तो, ओके जी, अब यहाँ से देखिए, ये मेरे पे आ गया डी आई ये आ गया मेरे पे, देखो यहाँ पे यू आई आ गया, देख रहे हो, ये पूरा यू आई हो गया। और मेरा यहाँ पे मुझे क्या चाहिए, sigma F I U I, तो मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ एफ आई यू आई, यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ एफ आई यू आई, ठीक है। यहाँ पे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है हम लोगों को, मैंने एफ आई यू आई लिख लिया। तो देखो एफ आई से मैं यू आई का मल्टीप्लीकेशन करूंगा, तो देखो one multiply by minus three, देखो one multiply by minus three तो कितना हो जाएगा मेरे पे माइनस थ्री, फिर two multiply by minus two तो ये हो जाएगा कितना माइनस फोर, फिर हो जाएगा देखो one multiply by minus one तो ये हो जाएगा माइनस वन, ठीक है। फिर हो जाएगा फाइव मल्टीप्लाई बाय जीरो तो ये हो जाएगा जीरो, फिर हो जाएगा सिक्स मल्टीप्लाई बाय वन तो ये हो जाएगा सिक्स, ठीक है। फिर हो जाएगा टू मल्टीप्लाई बाय टू ये हो जाएगा फोर, और ये हो जाएगा three multiply by three which is nine. अच्छा यहाँ पे अब मैं इसका अगर कैलकुलेशन कर दूं, इन सब का मैं एडिशन कर दूं, तो मैं इसको लिख सकता हूँ sigma F I U I, और यहाँ पे मैं लिख सकता हूँ इस, इसका कैलकुलेशन अगर मैं करूंगा यहाँ पे, इसको मैं थोड़ा सा नीचे ले आ लेता हूँ और इसको मैं थोड़ा सा यहाँ पे मिटा देता हूँ, ठीक है। तो आप सबको समझ में आ रहा है, दिख रहा है ना सब कुछ, दिखना चाहिए भाई, बाकी तो क्या होता है ना। तो ये हो जाएगा सिग्मा एफ आई मेरा कितना आ रहा है भाई, जल्दी जल्दी बताओ जरा ऐड करके प्लीज, ये काम आपको मैं सौंप रहा हूँ, फटाफट फटाफट बताओ जरा कितना आ रहा है आंसर। हाँ भारती कितना आ रहा है, ट्वेंटी एफ आई आ रहा है ना, हाँ ट्वेंटी आ गया, सिग्मा एफ आई मेरा ट्वेंटी आ गया, और sigma F I U I कितना आ गया मेरे पे, इलेवन आ रहा है। Okay okay, sigma F I U I आ गया बच्चों मेरे पे इलेवन, क्या बात है। अब फॉर्मूला लगाएं जरा, लगा दें, अरे जल्दी बताओ, फॉर्मूला लगाते हैं, ठीक है। तो यहाँ देखिए ए है हम पे कितना सेवन, तो ये लिख दूंगा seven plus sigma F I U I है मेरे पे eleven upon sigma F I है मेरे पे ट्वेंटी, अब इंटू एच, एच कितना है मेरे पे टू, ठीक है टू। तो यहाँ पे मैंने इसको काटा, देखो ये हो गया मेरे पे टेन। अब इससे पॉइंट हटाया, यहाँ पे एक पॉइंट लग गया, तो देखो जो मेरा मीन आ गया वो हो जाएगा seven plus one point one, तो मेरे पे कितना आ जाएगा eight point one is my answer. तो समझ में आ गया आपको मीन कैसे निकलना है, गॉट it?